सभी दोस्तों को नमस्कार। मैं सूबे सिंह हरियाणा भिवानी से Apna Organic Bharat में आपका स्वागत है, सभी को अभिनंदन है। मैं आज जो जुलाई के महीने में हम कौन-कौन सी सब्जियां उगा सकते हैं तो उस पर चर्चा करेंगे, क्योंकि अभी गर्मी का जो टाइम है वो जा चुका है और अब बरसात का सीज़न आ गया है, तो इसमें हम बहुत सी सब्जियां उगा सकते हैं। कुछ सब्जियां ऐसी है जो बहुत ही जल्दी तैयार हो जाती है और कुछ सब्जियां थोड़ा सा समय लेती है। तो हम आज सिस्टम से करेंगे। तो सबसे पहले जो सब्ज़ी तैयार होती है, अगर आप जुलाई में मूली लगाते हैं तो मूली बहुत जल्दी तैयार हो जाती है, तीस पैंतीस चालीस दिन में तैयार हो जाती है। और मूली के बाद हरा धनिया होता है, उसको भी आप उगाया जा सकता है, वो भी पैंतीस चालीस दिन में हो जाता है। और नाम हरा धनिया मूली है, लेकिन कई बार इसको अच्छा रेट मिलता है मूली को और धनिया को। तो मूली और धनिया के बाद आप जो ग्वार की फलियाँ भी जो बाज़ार में बिकती है वो भी उगा सकते हैं, उसका भी अच्छा रेट मिलता है। अभी भी सत्तर पिचहत्तर अस्सी रुपये के आसपास चल रहा है बाज़ार में रेट, तो किसान कम से कम चालीस पचास पचास साठ रुपये तो जा रहा है, तो ये भी उगा सकते हैं। और इसके अलावा बेल वाली सब्जियों की चर्चा करें तो बेल वाली सब्जियों में जैसे घिया है, तोरी है और पेठा है, करेला है, खीरा है, और ये भी फसलें हैं जो बेल वाली, उनको उगा सकते हैं। तो घिया को अब हम करीब पचास से साठ दिन में हमें मिल जाएगी घिया। अब जो घिया जुलाई में अगर हम बोते हैं तो उसकी जो हमें फसल है वो दिसंबर तक मिलती है। ऐसे तोरी की मिलती है और करेला की भी ऐसे ही है, करेला खीरा उसकी फसल लंबी मिलती है। तो इनको आप गोबर का खाद मिला के और अच्छा बीज हो, देसी बीज मिल जाए आपको, या फिर जो भी आपके एरिया में बीज की जो वैरायटी आपके एरिया में कामयाब है वही बीज ले, या आप अपने नज़दीक के जो हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट है उससे संपर्क करें, क्योंकि एरिया एरिया वाइज अलग अलग वैरायटी होती है, जो आपके एरिया में अच्छी पैदावार दे वो लें और उसको फिर आप उगाएँ। और अगर ऑर्गेनिक करते हैं सब्ज़ी तो ऑर्गेनिक में भी रेट अच्छा मिल सकता है, क्योंकि आप एक ऑर्गेनिक केमिकल रहित घिया, तोरी, करेला, पेठा ये उगाकर उगाओ कुछ, और एक केमिकल, तो जो हम ऑर्गेनिक उगाते हैं वो बहुत ही जल्दी तैयार हो जाती हैं। इसको ज़्यादा इस पर ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं होती, दो चार मिनट में बन जाती है। और लेकिन जो केमिकल होती है उसमें दो तीन सीटी लगवानी पड़ती है, कई बार गलती नहीं, क्योंकि इसमें केमिकल का बहुत ज़्यादा प्रकोप है। और बेल वाली सब्जियों को तो आप ऑर्गेनिक कर सकते हैं, क्योंकि इसमें हमें कोई ज़्यादा एरिया नहीं है। जैसे आप खाड़ बनाते हैं या मैट बनाते हैं उस पर बोते हैं तो उसी में आप डाल सकते हैं खाद, वर्मी कंपोस्ट डाल सकते हैं, गोबर डाल सकते हैं, जीवामृत डाल सकते हैं, वेस्ट डिकम्पोजर डाल सकते हैं, मस्टर्ड केक डाल सकते हैं।
और ऑर्गेनिक जो आपके एरिया में उपलब्ध हो जाए वो डाल सकते हैं। आप घर पर भी बना कर डाल सकते हैं, हम सभी घर पर डालते हैं। आप चैनल पे जाकर देख सकते हैं कि जीवामृत है और वेस्ट डिकम्पोजर है, मस्टर्ड केक का कैसे बनाते हैं, तो वो ऐसे डाल सकते हैं। तो दोस्तों ये सब्ज़ी जुलाई के महीने में आप कौन कौन सी सब्ज़ी उगा सकते हैं, कौन कौन सब्ज़ी अच्छी फसल ले सकते हैं, उस पर चर्चा थी। तो आप अभी जुलाई का महीना है तो अभी सब्ज़ी बो सकते हैं, लेकिन सावधानी तौर पर ये रखना है कि आपने थोड़ा सा हाइट पे बोना है, ताकि हाइट का मतलब है कि अगर बरसात का पानी भरता है ज़्यादा तो उसको निकलने का कोई साधन होना चाहिए, या थोड़ी सी हाइट रख लोगे आप करीब एक फुट छः इंच के आसपास, तो जो बरसात का पानी है वो नीचे रहेगा और बेल को नुकसान नहीं होगा। और अगर जहाँ पानी भरता है तो वहाँ पानी निकलने का सिस्टम होना चाहिए, नहीं तो अगर दो तीन दिन भी अगर चौबीस घंटे से ज़्यादा ही पानी रहता है बेल वाली सब्जियों में, फिर फंगस लग जाती है, सूख जाती है। तो इस बात का विशेष ध्यान रखना है, जहाँ पानी भरता है तो वहाँ सावधानी बरते। तो दोस्तों ये जुलाई के महीने में ग्रो की जाने वाली सब्जियाँ थी। तो सभी दोस्तों को नमस्कार।